पुलिस को सूचना मिली पुलिस को आते दे गोली कांड के आरोपी विजे भदोडिया निवासी पुर्वा चंदेल अजीत मल ने पुलिस पार्टी पर फायर कर दिया बचाप करते हुए पुलिस नहीं फायरिंग शुरू कर दी जिससे एक गोली विजे के दाहिने पैर में जा लगी जिससे वे गायल होकर गिर पड़ा पुलिस पार्टी ने गायल विजे को हिरासत में लेते हुए 50 सहिया यूप अस्पताल में भरती कराया जहां पर उसका उप्चार किया गया है विजे सिंग को जब पुलिस माल बरामतगी के लिए लेकर गई तब विजे सिंग ने फफुन थाने में तैनाद एसाई रामचंदर की सरकारी पिस्टल छीन कर भागने का प्रयास किया और फाइरिंग की पुलिस द्वारा बचाप करते हुए जबावी फाइर किये गए जिससे अभियुक के पैर में गोली लग गई जिसके बाद वैग गिर पड़ा और पुलिस ने उसे दबोच लिया अभियुक को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भरती कराया गया है जो थाना अजितमल छेतर का रहने वाला है और इस पर पूर में भी लूट के मुकदमे हैं इसको पुलिस द्वारा गिरफतार किया गया है माल बरामदगी की दुरान जो पुलिस पार्टी इसके साथ कई थी इसने उनकी पिस्टल चीन कर उन पे फाइरिंग करी आत्मरक्षार्थ की गई जवावी फाइरिंग में अभ्यूक्त घायल हुआ है इसकी निशान देही पर जो लूट का समान है जिसमें सफेद धातू एवं पीलि धातू का समान है वो बरामद किया गया है और इसी की निशान देही पर जो घटना में प्रयूक्त अवैद अस अब भी परामद किया गया है इस संबन्द में एक अव्यूक्त जिसका नाम विजे बदोडिया है जो कि थाना अजीतमल का रहने वाला है इसको गिरपतार किया गया है माल बरामदगी के दौरान पुलिस पार्टी इसके साथ गई थी इसने पुलिस की ही पिस्टल छीन कर फाइरिंग कर दी अपने आत्म ब्यूरो के लिए और एया से जाहित अक्तर की रिपोर्ट